omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम कर रहे हैं चौदह सितंबर की ईश्वर वरदान की रिकॉर्डिंग। तो ज्वाला स्वरूप की याद, जिससे कि हमारे अंदर के जो भी पुराने संस्कार हैं, पुराने स्वभाव हैं, वो परिवर्तन हो, हमारे अंदर की जो मैल है, गंदगी है, जो हमारे अंदर बहुत सारे कई जन्मों से प्रैक्टिस किए हुए अभिमान, ईर्ष्या, घृणा, नफरत के संस्कार, habits बन गई हैं, वो हमारी ज्वाला स्वरूप की याद, परमात्मा की याद से हमारे अंदर वो सब कुछ कचरा जो है वो भस्म हो। तो इसलिए परमात्मा आज कहते हैं कि ज्वाला रूप की याद द्वारा स्वयं को परिवर्तन कर ब्राह्मण से फरिश्ता सो देवता भव। जैसे अग्नि में कोई भी चीज डाली जाती है तो नाम, रूप, गुण सब बदल जाता है, चाहे कागज हो, चाहे कोई भी चीज हो, चाहे सोना हो। ऐसे जब बाप के याद की लगन की अग्नि में पड़ते हो तो परिवर्तन हो जाता है। मनुष्य से ब्राह्मण, ब्राह्मण मतलब हाई कैरेक्टर्ड ह्यूमन बीइंग, फिर ब्राह्मण से फरिश्ता सो देवता बन जाते हो। मनुष्य से ब्राह्मण, फिर ब्राह्मण से फरिश्ता सो देवता बन जाते हो। जैसे कच्ची मिट्टी को सांचे में डालकर, जैसे कच्ची मिट्टी को सांचे में ढालकर आग में डालते हैं तो ईंट बन जाती, ऐसे यह भी परिवर्तन हो जाता। हमारे अंदर भी वो परिवर्तन आ जाता है। हम भी सांचा मतलब परमात्मा की देखरेख में, हम परमात्मा की याद में, वो अग्नि में हमारा भी क्या होता है, तपना शुरू होता है। इसलिए याद को ज्वाला रूप कहा जाता है। परमात्मा की याद ज्वाला रूप में हो हमारी। और कहीं आप देखेंगे, कहीं जो टेम्पल्स हैं, गुरुद्वारे हैं, कई जगहों पर, और कहीं जैन टेम्पल्स होंगे, कहीं आपके ज़ोरास्ट्रियन टेम्पल्स होंगे, जहाँ पर अग्नि को जलाया जाता है, कंटिन्यूसली जला के रखते हैं, उसको कहते हैं कि ये अखंड ज्योति है, मतलब ये कभी खंडित नहीं होती। ये परमात्मा की याद की वो अग्नि है जिसके सिंबलिज्म्स हैं ये सारे, एक रिप्रेजेंटेशन बोल सकते हैं इनको हम, जिसके द्वारा हमें ये याद आता है कि हमारी भी परमात्मा के साथ में जो मीत है, जो प्रीत है, वो सदा ही ऐसे ही जलती रहे, ताकि हमारे अंदर की जो मैल मिट्टी है, हमारे अंदर की जो बुराइयां हैं, वो ख़त्म होनी शुरू हों। एक दिन में तो नहीं होंगी, लेकिन हाँ, ज्वाला रूप से करने से हमारे अंदर हम किसी एक चीज़ पे फोकस करें तो फटाफट वो ख़त्म होना शुरू होंगे कि भाई इस चीज़ को मेरे को नेगेटिव को निकालना है, मुझे अभिमान निकालना है और मुझे इसकी जगह पर नम्रता को ढालना है, या मुझे ईर्ष्या, घृणा, नफरत जो है वो ख़त्म करनी है, मुझे संतुष्टता, मुझे सबके लिए सद्भावना, और मुझे किसी के बारे में अपवित्र सोचना नहीं है, सबके बारे में पवित्र सोचना है। तो ये सारे जो हैं ये तब हो पाते हैं जब हम meditation में बैठ करके अपने आप को बार बार समझाते हैं कि ऐसे चेंज करो, चेंज करो, ऐसे मत सोचो, ऐसे मत बोलो, ऐसे करो, ऐसे सोचो, ऐसे बोलो। तो यह है ज्वाला रूप की याद। इसमें हमें परमात्मा की मदद चाहिए ताकि परमात्मा का जो प्यार है, जो उनसे मिलने वाला हमें शक्ति है, उसके द्वारा ही चेंज आएगा। किसी के बोलने से, बहुत ज़्यादा की हुई चीज़ें पॉजिटिव पढ़ने से सिर्फ उससे चेंज नहीं आता, परमात्मा की याद से चेंज आता है। तो आज का ये वरदान अब हम करेंगे कल के वरदान की रिकॉर्डिंग, और आपको हम जितना जल्दी हो सके ये रिकॉर्डिंग्स भेजेंगे। omshanti इसके साथ।